प्लीज अपना काल शिखाएए जाएए क्लियर जाने दो प्लीज अपना काल शिखाएए प्लीज अपना काल शिखाएए बहुत अच्छे है रपोर्ट में शेहरदाद का नाम नहीं आना चाहिए क्यों? वरना शेहरदाद को कोर्ट के चक्रों में उलजना पड़ेगा और यासान नहीं होगा मैं चाहता हूं कि ये केस आगे तक जाये लेकिन शेहरदाद इस मामले से अलग रहें तुमने क्या शेहरदाद से पूछा है? ये उसी के लिए तो है कबीरों को फून कर देता हूँ इस्टेटन में एड परवा देगा शेहरदाद को गुल लगने वाली बात इसकी जरूरत नहीं फिर मीडिया वाले हमारे पीशे पढ़ जाएंगे तुम उनको जानते ही हो मैंनी चाहता कि शेहरदाद का नाम अफपारों में आए ठीक है गुड लग वो आदमी कहा है? वो अनकरा में है और तफ्टीज का स्रिस्रा भी भी जारी है मैं उस आदमी के टुकड़े कर देना चाहता हूँ तुम्हें अपने हाथ गंडे करने की जरूरत नहीं होना जी उसका इस्पताम यपिनन जेल में ही होता सर आप जिनका इंतिजार कर रही थी वो आ गए हैं बहुत खूब फिर मिलते हैं, सी यू वो किस से इंतिजार कर रहा था? इस से कोई फर्क नी बढ़ता वो बस अपना हाथ मेला करना चाह रहा था करेम ऐसा मत करो, ये चीज़े तुम्हारे लिए नहीं हैं हमारे लिए हैं हमारे लिए करेम बस कुछ बदला ले रहे हैं, जफर भाई छोड़े हमें, मस्वोचें बाता हूँ मिस्टर कैफ एक काम करते हैं तुम धंकियां चारी रखो अपनी अलफास का गेम खेलते रहो मैं अपना काम करता हूँ शुरिए मिस्टर रोनर हम अलफास का खेल भारी बढ़ता है कैफ लफ sustainable किताबों में अच्छे लगते हैं फिरिफ किताबों में एच्छे लगते हैं धंकियां फजूल होती हैं यहां पर कानून है अगर कानून चाहता है तो सदा देनी चाहिए मैं उस सदा की बात कर रहा हूँ बेकियो मिस्टर रोनर आप जानते हैं यहां के मामलाग कैसे होते हैं हम कोशिश तो कर रहे हैं पक्वास बंद करो मिस्टर कैफ तुम्हें मालूमें इस वक्त आफिस में कौन मौजूद है फाइनिशल पुलीस आपके डॉक्विमेंट्स पे कब्जा हो चुका है दूसरे अलफाज में आपके कर्तूद खुलकर सामने आ चुके थैं मिस्टर कैफ मिस्टर कैफ पुलीस आ ऐसा तूमत कीजिये पूलीस नूर हया गार्टS को अंदर भेले मिस्टर आप मेरी बात तो सुने क्या अप पुलीस आ छुकी है ओफिस में जी सर पुलीस दीचे आ चुकी मिस्टर कैफ पुलीस आपकी मुंतजर है शरूर रूमें एक महाइदा भी किसे है आपके इस बात तो सुने